हेलो एवरिवन, वेलकम बैक टो माई चैनल, हैपी वाइब्स हैश्टेग कंचन तो आज मैं आपके साथ बनाना ब्रेट की रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं, जो की बहुत ही हेल्दी रेसिपी है तो चल्ये स्टार्ट करतें आज की इस इंट्रेस्टिंग सी रेसिपी को, आई होप आपको आज की रेसिपी पसंद आएगी के बनाना ब्रेट बनाने के लिए मै ने तीन बिल्कुल पके हुए बनाना ले लिये हैं, और इसको हम 4 की सायता से मैश करेंगे बनाना हमारे मैश हो चुके हैं तो मैं डाल रहे हूँ हाफ कप शुगर, वन फोर्थ कप ओयल और साथ ही हाफ टीजपून वनीला इसन्स अब इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे ताकि यह सारा मिक्षर ना अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए अब ड्राइ इंग्रीडेंस में मैंने लिया है वन एंड हाफ कप मैंदा, साथ ही मैं इसमें डालूंगी हाफ टीजपून बेकिंग सोडा और वन टीजपून बेकिंग पाउडर, इस सबको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और थोड़ा सा सिन्मेन पाउडर आप डाल सकते ह अच्छी तरीके से चान लेने के बाद इसको मिक्स करेंगे और थोड़ा थोड़ा दूद डाल करके इसका एक अच्छा सा स्मूथ बैटर रेडी करेंगे, तो मैंने टोटल हाफ कप दूद लिया है पहले वन फूर्थ कप दूद लिया और फिर बाद में थोड़ा सा और ल कुछ इस तरीके का होना चाहिए यह बहुत जादा लिक्विडी भी नहीं होना चाहिए और तो इसमें थोड़ा थोड़ा दूद डालके स्मूथ सा बैटर बना लिया अब मैंने टीन को ग्रीज कर लिया है तो ऑईल से आप ग्रीज करके इस पे थोड़ा बटर पेपर लग कर दिया था तो 10 मिनट का प्री हीट करने के लिए रखा है अगर आप पैन में कर रहे हैं इसको बेक तो पैन को भी लगबग 10 मिनट ढख करके स्लो फ्लेम पर हीट कर लें तो यह देखिए मैंने बैटर को पूर कर दिया इसको थोड़ा सा टैप करेंगे दो तीन बार ताकि जो एकसेस एयर है ना वो निकल जाए तो मेरा प्री हीटेड अवन में मैंने इसको रख दिया लगभग मैं इसको 35 मिनट के लिए बेक करूंगी बेकिंग रॉड ऑन है और 180 डिगरी टेमप्रेचर होना चाहिए अगर आप पैन में बेक कर रहे हैं तो 40 तो 45 मिनट तक आपक इसको बेक करने में तो आवन टो आवन वेरी करता है टमट्रेचर इसलिए आप 25 मिनट के बाद जरूर एक बार चेक कर ले और जब थोड़ा थंडा हो जाए तब आप इसको डी मोल्ड करें तो केक थंडा हो चुका है इसको चारो तरफ से इस तरह से मैंने थोड़ा से स्क् जाए और क्योंकि हमने बटर पेपर लगाया तो केक हमारा आसानी से निकल आएगा इसमें कोई भी दिक्कत नहीं होगी तो यह देखिए कितना परफेक्ट निकला है और बहुत ही अच्छे से यह बेक भी हो चुका है और मैंने कहा ना कि मैंने बटर पेपर लगाया तो इस को थोड़ा ठंडा करना बहुत जरूरी होता है क्योंकि गरम के टूटी का चांस ज्यादा रहता है और देखिए किते परफेक्ट स्लाइस भी इसके आ रहा है बिल्कुल स्पांजी केक बनकर के तयार हुआ है अगर इसको आप और हेल्दी बनाना चाहते है तो मैंदे की वीडियों में तब तक के लिए टेक केर एंड बाबाई